नमस्कार, मेरा नाम रवि कान्त है। मैं आपको एक कविता सुनाऊँगा, ये बात समझ में आई नहीं। इस कविता को लिखा है अहमद हातिब सिद्दीकी ने। ये बात समझ में आई नहीं और अम्मी ने समझाई नहीं, मैं कैसे मीठी बात करूँ जब मीठी चीजें खाई नहीं। आपा भी पकाती हैं हलवा, आपा भी पकाती हैं हलवा, वो आखिर क्यों हलवाई नहीं। भैया की मंगनी हो गई कल, भैया की मंगनी हो गई कल, क्यों कल ही दुल्हन मंगवाई नहीं। ये बात समझ में आई नहीं, ये बात समझ में आई नहीं। नानी के मियाँ जब नाना हैं, नानी के मियाँ जब नाना हैं, दादी के मियाँ जब दादा हैं, आपा से मैंने पूछा ये बाजी के मियाँ क्या बाजा हैं। हंस हंस के वह यूँ कहने लगी, ए भाई नहीं, ए भाई नहीं, ये बात समझ में आई नहीं, ये बात समझ में आई नहीं। जब नया महीना आता है, जब नया महीना आता है, बिजली का बिल आ जाता है। हालाँकि बादल बेचारा ये बिजली मुफ्त लुटाता है। फिर हमने अपने घर बिजली बादल से क्यों मंगवाई नहीं। ये बात समझ में आई नहीं, ये बात समझ में आई नहीं। घर बिल्ली शेर की खाला है, घर बिल्ली शेर की खाला है, फिर हमने उसे क्यों पाला है। क्या शेर बहुत नालायक है, खाला को मार निकाला है। या जंगल के राजा के यहाँ क्या मिलती दूध मलाई नहीं। ये बात समझ में आई नहीं, ये बात समझ में आई नहीं। क्यों लंबे बाल हैं भालू के, क्यों लंबे बाल हैं भालू के, क्यों उसने कटिंग कराई नहीं। क्या वो भी गंदा बच्चा है या उसके अब्बू भाई नहीं। ये उसका हेयर स्टाइल है या जंगल में कोई नाई नहीं। ये बात समझ में आई नहीं, ये बात समझ में आई नहीं। जो तारे झगमग करते हैं, जो तारे झगमग करते हैं, क्या उनकी चाची ताई नहीं। होगा कोई रिश्ता सूरज से, ये बात हमें बतलाई नहीं। पर चंदा किसका मामू है, पर चंदा किसका मामू है, जब अम्मी का वो भाई नहीं। ये बात समझ में आई नहीं, ये बात समझ में आई नहीं।